सर क- जैसे कि अम, अमूमन क्या होता है, हर आदमी ना एनालिसिस बड़ा अच्छा करता है, तो आप तो वैसे भी शिक्षक रहे हैं, ऊपर से वीर रस के कवि रहे हैं, अपना कोई सबसे पॉजिटिव पॉइंट पता है सर, क्या आपका मजबूत पक्ष है?
मैंने थोड़ी देर पहले आपको जिक्र कर दिया, मैं न्याय के पक्ष में किसी भी सीमा तक जा सकता हूं, ये मेरा सबसे स्ट्रांग पॉइंट है।
जा सकते हैं, मतलब ये बड़ा मजबूत।
और गलत बात किसी के भी सामने हो मैं बेधड़क कह सकता हूं।
हाँ हाँ। सर नेगेटिव कोई पॉइंट?
मेरा अत्यंत क्रोधी हूं, बहुत ज्यादा, लेकिन मैं अपने बारे में सबसे कहता हूं कि मैं 3 बार माफ करता हूं।
हाँ। अच्छा, गुस्सा जल्दी आ जाता है? बहुत ज्यादा। हाँ हाँ।
मेरे पास श्री कृष्ण नहीं हूं कि मैं 100 गालियां 99 गालियां माफ कर दूं। मैं 3 बार का, मेरे सारे मित्र जानते हैं, 3 बार तक कि मैं कुछ भी आपने गलती कर दी है, मेरे प्रति कुछ कटु वचन दिया है, मैं क्षमा करता हूं, कोई बात नहीं, हो जाती हैं गलतियां, मैं विनीत रहता हूं।
हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ।
3 बार के बाद मैं चौहान हो जाता हूं।
<laughs> अरे सर।
फिर मेरे क्रोध की कोई सीमा नहीं है कि मैं किस हद तक।
हाँ हाँ। सर अगर मैं आपसे कहूं कि आपकी जिंदगी बड़ी खूबसूरत रही है, लेकिन एक कोई पल है जो सबसे यादगार पल रहा अब तक, ऐसा कुछ शेयर करना चाहेंगे सर आप?
यूं तो लाल किला जब मैं गया था वो मेरे रोमांच के लिए क्षण था, और पहले ही लाल किला कवि सम्मेलन अटल जी मौजूद थे उस कवि सम्मेलन में।
हाँ हाँ। हम्म हम्म। बिल्कुल।
तो ये पल मंचीय दृष्टिकोण से यदि मैं कहूँ, ये 94 की बात है, 4 में है।
सर कौन से साल? 94 की बात। नहीं वाकई में सर बड़ी।
तो इतनी जल्दी मैं 92 में मेरी शादी हुई, सर्विस लगी 90 में मेरी, और 4 साल बाद ही मैं लाल किले के मंच पर था और अटल जी वहाँ मौजूद थे।
हाँ हाँ। के बाद ही। हाँ हाँ।
ये भी मेरे जीवन का एक अच्छा क्षण है।
बिल्कुल। हम्म हम्म। सर हम चाहते हैं कि इस मौके पे आप अपनी कोई मतलब वीर रस की कविता जो हमारे दर्शकों के साथ शेयर करना चाहें सर प्लीज।
आ, मैं राजस्थान में रहने लगा और तो बाहर के लोगों का एक बड़ा आरोप लगने लगा कि तुम्हारे यहाँ पानी नहीं है।
अच्छा।
तो मैंने उसकी 4 पंक्तियाँ ली और लड़ते मरते बहुत ज़्यादा हो। तो मैंने कहा, जहाँ शीश ले निज करतल पर युद्ध किया करते हैं और मान के धनी प्राण धन वार दिया। राजस्थान क्या है?
हाँ।
जहां शीश ले निज करतल पर युद्ध किया करते हैं और मान के धनी प्राणधन वार दिया करते हैं। राजस्थानी धरा शौर्य की कथा कहा करती है, पानी कम है मगर रक्त की नदी बहा करती हैं। पानी कम है मगर रक्त की नदी बहा करती हैं। जहां फूल सी कोमल नारी शोलों पर चलती हैं और वंश की बेल नुकीले भालों पर पलती हैं। ये राजस्थान है।
बिल्कुल।
तो लोगों ने कहा कि इतना खून क्यों छिड़कते हो, जब देखो जब खून छिड़कते हो।
अच्छा। हाँ हाँ।
मैंने उसका भी एक बड़ा प्यारा सा उत्तर दिया। राजस्थान को रेगिस्तान भी लोग कहते हैं, तो राजाओं का स्थान, लेकिन बाहर लोग इसे रेगिस्तान मानते हैं।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
जैसलमेर में इधर रेत बहुत है, वहां से पाकिस्तान बहुत दू-, दूर नहीं है।
हाँ हाँ।
तो मैंने कहा, चिनगारी के पास रहें तो शोले और भड़कते हैं। हम इतना खून क्यों छिड़कते हैं, उसका उत्तर समझना आप। चिंगारी के पास रहें तो शोले और भड़कते हैं, कायर बैरी ललकारे तो बाजू स्वयं फड़कते हैं। मातृभूमि का एक कण भी उड़कर उस पार नहीं जाए, इस कारण सूखी मिट्टी पर शोणित रोज छिड़कते हैं।
क्या बात।
इस कारण सूखी मिट्टी पर शोणित रोज छिड़कते हैं। तो ये मैंने राजस्थान की परिभाषाएं अपनी कुछ कविताओं में देने की कोशिश करी है, बाकी तो मंचों पर।
हाँ। नहीं सर, बहुत खूब। तो दर्शकों, ये था हमारा पहला सेगमेंट कुछ अनकही, जिसमें विनीत सर ने अपने जीवन के बारे में बड़ी अच्छी रोचक बात बताई। अब आइए चलते हैं दूसरे राउंड में, लेते हैं आपके सवाल जनता जानना चाहती है। सर, हमारा दूसरा सेगमेंट है जनता जानना चाहती है। जब आपने हमें समय दिया तो हमने कुछ जो सोशल मीडिया पे है उनसे कहा, तो उनके कुछ सवाल है सर, मैं चाहूंगा आप जान लें। सबसे पहला सवाल है, अभिषेक शर्मा है बड़ौत के।
जी।
ये भली भांति जानते हैं कि आप केरठल गांव के रहने वाले हैं सर, तो इनका सवाल ये था कि बड़ौत क्षेत्र की ओर से कोई वीर रस का कोई कवि, या स्पेशली वीर रस का कवि कोई नहीं आया, क्या कारण मानते हैं आप इसका?
नहीं, वीर रस के कवि तो आ रहे हैं, लेकिन उसको कोई क्षेत्र से हम नहीं जोड़ सकते।
हाँ।
यूं तो मैं बड़ौत को यदि पुराने समय से लूं और मेरठ को पूरा सर्किल मान लूं तो देश के जो सबसे प्रसिद्ध कवि हरिओम पंवार जी मेरठ से हैं, ठीक है।
अच्छा, अच्छा, अच्छा। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, बिल्कुल, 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 बिल्कुल।
अब ये
नहीं सर, आपके बाद मतलब जो नई जनरेशन है।
हाँ, उसके बाद उस क्षेत्र से कवि कम आए, ये कह सकते हैं।
हाँ, हाँ।
बड़ौत क्षेत्र से नए कुछ बच्चे लिख रहे हैं, लेकिन अभी उनको मंच पर आने में थोड़ा समय लगेगा।
हम्म, हम्म। थोड़ा टाइम लगेगा।
जहां तक वीर रस का सवाल है, हास्य रस को लोग बहुत जल्दी पसंद कर रहे हैं, उससे बहुत जल्दी आदमी बिक रहा है, मंच पर दिख रहा है, तो उसमें मेहनत भी थोड़ा सा कम लगती है।
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, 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 हाँ,
मुझे क्षमा करेंगे वीर रस हमारे जो हास्य रस के लोग इसे सुनेंगे तो बाद में कहेंगे कि Vineet Chauhan कैसे कह रहा है हास्य रस का।
हाँ। <laughs> अच्छा।
दरअसल में जिसे हास्य रस मान लिया गया है आज की तारीख में, वो चुटकुले हो गए।
हाँ, हाँ।
तो पांच चुटकुले याद करो और आप हास्य कवि हो गए।
हम्म, हम्म। हम्म।
उसके बाद आप चार लाइन छोटा सा एक मुक्तक कह दो, तो वो ज़्यादा आसान लगा नए कवियों को आने में।
बिल्कुल। हाँ, हाँ।
इसलिए वीरस के कवियों को आने में थोड़ी सी मेहनत लगती है, तो आदमी कम मेहनत करना चाहता है, शायद ये भी कारण रहा हो।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल सर। सर दूसरा सवाल है हमारा, राजस्थान के ही दीपेंद्र शेखावत जी हैं, एयरफोर्स में कार्यरत है।
हम्म।
इनका सवाल ये है कि जो कवि है वो एक तरह से समाज का प्रतिनिधित्व करता है।
जी।
आमतौर पर जाना जाता है कि जो कवि होते हैं वो खुल के बात करते हैं, वो किसी से नहीं डरते। लेकिन क्या मीडिया की तरह कवि भी आजकल बट गए हैं? जैसे आप बता रहे थे कि मोदी में या अपोजिट कुछ ऐसा है, मतलब मानते हैं आप ऐसा?
कुछ राजन, देखो कवि जो है वो कोई बाहर ऊपर से टपक के नहीं आया है।
हम्म, हम्म।
हमारे यहाँ भी अपनी अपनी विचारधारा हो सकती है कि कोई भाजपा से रिलेटेड है, कोई सपा से रिलेटेड है, कोई कांग्रेस से रिलेटेड है।
हाँ, हाँ।
इवन कुछ कवि ऐसे रहे भी हमारे पहले भी जो बाकायदा राजनीति से चुनाव भी लड़े।
राजनीति, बिल्कुल।
सत्तन जी भाजपा से रहे हैं, अटल जी भाजपा से हमारे कवि भी रहे हैं, बालकवि बैरागी कांग्रेस से रहे हैं, सपा से हमारे उदय प्रताप जी हैं, मुलायम सिंह जी के गुरु रहे हैं।
सर अटल जी तो सबसे बड़े उदाहरण हैं। हाँ, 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 हाँ।
लेकिन ये जो तीनों कवि थे ये वाकई कवि थे और उन्होंने कभी अपनी विचारधारा को मंच पर हावी नहीं होने दिया।
हम्म, हम्म, हम्म।
दुर्भाग्य से हमारा आज का जो कवि है, मुझे कहने का हक दीजिएगा कि वो मंच पर दिख जाता है कि ये भाजपा का है या कांग्रेस का है, एक दो कवियों को तो देखकर मुझे खुद निराशा होती है कि यार ये कविता कर रहे हैं या राजनीतिक मंच, ये चुनाव क्यों नहीं लड़ लेते।
मतलब पता चल जाता है सर। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
तो इतना मत करिएगा, क्योंकि वहां जब आप खड़े हैं ना तब आप एज एक पोइट खड़े होने चाहिए, एक पार्टी की विचारधारा लेकर खड़े नहीं होने चाहिए कि आपको लगे कि ये तो फलां पार्टी का, फिर आपको जो राजनीति ज्वाइन करनी चाहिए।
बिल्कुल, बिल्कुल। पार्टी के। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
अमिताभ जी ने एक बार चुनाव लड़ने की गलती करी थी, उसके बाद वो कभी चुनाव लड़े।
हाँ, हाँ।
हिमवती नंदन बहुगुणा जैसे व्यक्ति, बड़े व्यक्ति को उन्होंने हरा दिया, लेकिन ऊपर ठप्पा लगना शुरू हो गया।
हाँ जी।
तो मेरे हिसाब से कवियों को राजनीति से बचना चाहिए और कम से कम अपनी कविता में ऐसा प्रदर्शन ना हो कि आप पर कोई राजनीति का ठप्पा लग जाए, वो नहीं होना।
हाँ, हाँ। कि प्रेरित हैं कैसे। बिल्कुल। सर हमारे एक दर्शक हैं, ये दिल्ली में टीचर हैं, एनसीसी के टीचर हैं, श्री गजेंद्र कौशिक जी। सर इनका सवाल खुद ये है, क्योंकि आप एक टीचर भी रहे हैं, फिर उसके बाद कवि सम्मेलनों में भी ज्वाइन किया है, उनका मानना है कि जो कवि हैं सरकार की तरफ से, चाहे केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार हो, एक जो मतलब बाकी किसी व्यवसाय में होता है उनको एक वित्तीय सहायता या कुछ इस तरह से मतलब सपोर्ट दी जाती नहीं दी जाती, स्पेशली कवियों को।
हम्म।
आप क्या कहेंगे इस मामले में, मतलब होने चाहिए या कुछ इस तरह का नहीं? क्योंकि आर-, क्योंकि एक कला है, अगर आप आर्थिक तंगी में रहेंगे तो क्या कविता लिख पाएंगे? तो मतलब
देखिए, जहां तक सर्विस में आप हो तो तो सरकार कहती है कि आप केवल सर्विस करो, लेकिन मेरी मान्यता यह है यदि सरकार में रहते हुए कोई व्यक्ति अपनी अलग विधा लिए हुए है, कोई अच्छा बास्केटबॉल का प्लेयर है, उसे भी सम्मानित किया जाता है, तो यदि अच्छा कोई कवि है उसे भी सरकार सम्मानित तो कर ही सकती है।
हाँ जी, बिल्कुल, हाँ जी, हाँ हाँ, हाँ जी, हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल,
आ, तो यदि सरकार सम्मानित करे तो उसमें बुराई क्या है, उसे सहयोग करे तो बुराई क्या है।
हाँ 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 हाँ,
तो सरकार द्वारा भी यदि किसी कवि को उसकी प्रतिभा को पहचान करके उसे प्रोत्साहन दिया जाए तो मैं समझूंगा एक अच्छा कदम होगा।
बिल्कुल। सर हमारा अंतिम सवाल है, अ, शैलेंद्र सोलंकी जी हैं गाजियाबाद से।
जी,
इनका सवाल यह है कि जो कवि होता है, खासकर जब स्टेज पे होता है, सर उसका दायित्व क्या होता है?
बहुत अच्छी बात उन्होंने कह दी है। मैं शुरू शुरू में जब मंचों पर आया मुझे खुद दायित्व बोध नहीं था,
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
बस जमना है, ताली बजवानी है, हास्य वाले को ताली बजवानी है चाहे जैसे करे, गीतकार को ताली बजवानी है चाहे जैसे करे, वीरस को ताली बजवानी है जैसे, नो, ताली एक लक्ष्य का हिस्सा हो सकता है, अंतिम लक्ष्य ये नहीं है।
हम्म, हम्म।
अंतिम लक्ष्य तो हम मंच से कोई ऐसी बात न कह दें कि जो हमारे समाज को तोड़ने वाली हो, कोई ऐसी बात न कह दें कि पिता पुत्री बैठे हों उनका सिर शर्म से झुक जाए। हम कोई ऐसी बात न कह दें, यदि राजनेता भी बैठा है, ऐसी बात न कह दें उसे बैठना भारी पड़ जाए। आप शब्दों से ऐसी बात कहिएगा कि वो समझ भी जाए। बाल कवि बैरागी जी का के साथ मैंने पहली बार काव्य पाठ किया और मैं था नाथद्वारा में।
हम्म, हम्म।
उस समय राम मंदिर आंदोलन अपने चरम पर था, नब्बे इक्यानवे के आसपास की बात होगी। मैं भी उस समय लिख रहा था, ये खून खराबा होता है तो एक बार हो जाने दो, जो कुछ अब के होता है बस, मतलब बड़ा और तालियां बजती थी साहब, क्या मार काट की कविता है। तो बैरागी जी को मैंने पत्र लिखा, मैं जमा वहां पर, मुझे था अब तो बैरागी जी मेरे फैन हो गए होंगे, जैसा कि नए बच्चे को लगता है। अब तो क्या बाबा बेटा तेने क्या शेर खान पड़ा। तो मैंने उनको पत्र लिखा और मैं कहा अब पत्र आने वाला है तुरंत। उस समय मोबाइल तो होते नहीं थे। बैरागी जी ने एक लंबा पत्र मुझे लिखा, मेरे पास सुरक्षित है आज भी वो पत्र। एक पुस्तक अभी मैं ला रहा हूँ जिसमें पुराने कवियों के जो मेरे पास पत्र सुरक्षित हैं, मैं उनको एक कविता उसमें बुक में ला रहा हूँ। उन्होंने एक ही शब्द में लिखा कि विनीत ध्यान से कल तुम्हें सुना बहुत अच्छा लगा, करुण जी की परंपरा को तुम आगे बढ़ा रहे हो, लेकिन ध्यान से देखना उत्तेजना बांट रहे हो या ऊर्जा बांट रहे हो।
बहुत सही।
तो मेरे को एकदम ध्यान आया, मैंने उत्तेजना बांटी है, ऊर्जा नहीं बांटी है। ऊर्जित हो करके लौटे भीड़ घर तो अच्छी बात है, कुछ करना है देश के लिए करना है, और उत्तेजना लेकर के लौटे वो विध्वंस का कारण बनता है। गीतकार ऐसा अश्लील न पढ़े, कवित्रियां इतना न पढ़ें कि चश्मा साफ कर रहे हैं दादा, वो यार वो यूनिवर्सिटी का कुलपति है जिससे तुम कह रही हो कि दादा अपना चश्मा साफ कर रहे हैं मुझे, कहाँ गिर गए हो तुम आकर के। तुम्हारी श्रृंगार के कवित्री हों या कवि हों, उन्हें इस शालीनता का ध्यान रखना चाहिए कि हम क्या कह रहे हैं। हास्य रस के चुटकुले अश्लीलता की तरफ बढ़ जाएंगे तो दिक्कत होगी। तो ये दायित्व बोध हमें रखना चाहिए, हम क्या पढ़ रहे हैं, क्या दे रहे हैं, समाज को एक सकारात्मक रुख दें, बांटने की बात तो कम से कम ना करें।
सर, जो नॉर्मली वीर रस की जो कविताएं होती हैं वो कहीं ना कहीं आर्म फोर्सेस पे, जवानों के ऊपर होता है। तो मैं चाहूँगा कि इस सेगमेंट का समापन हम कुछ ऐसी कविता आपके माध्यम से जो सेना में जवान हैं या उनके लिए सर।
हाँ, मैंने कहा कि ये धरती रण में दुश्मन का कोई एहसान नहीं रखती। मैं अपने तमाम सैनिकों, मैंने करगिल में भी जाकर कविताएं पढ़ी है, मेरे जीवन के यदि एक आध दो गौरवान्वित क्षण गिने जाएंगे तो उसमें एक गौरवान्वित क्षण वो भी होगा।
हम्म, हम्म।
मैं उसी टाइगर हिल के पास कविताएं पढ़कर आया हूं जहां हमारे वो 500 बेटे की मैंने वहां वो देखी, उनके, अ, शिलालेख लगे हुए, जहां वो शहीद हो गए, बोफोर्स पे लगाई गई थी, एक चैनल ने बड़ा कार्यक्रम किया था वहां, मैंने वहां भी कविताएं पढ़ी। तो वहां मुझे लगा कि ये बात ऐसी है।
ये धरती रण में दुश्मन का कोई एहसान नहीं रखती, जुगनू की दौड़ी झुक जाएं ऐसे दिन मान नहीं रखती। ये धरती रण में दुश्मन का कोई एहसान नहीं रखती, जुगनू की दौड़ी झुक जाएं ऐसे दिनमान नहीं रखती। और सीमा पर दुश्मन की जाकर जो मां का दूध लजा आए, भारत में ऐसी कोई भी कायर संतान नहीं रखती।
क्या बात।
भारत में ऐसी कोई भी कायर संतान नहीं रखती। मैं अभी एक शो में गया था, एक टीवी शो में।
हाँ जी।
हमारे उस शो की एक नई विशेषता ये थी, वो एक सीन दिखाते हैं और कहते हैं इस पर कुछ लिखो भी ताजा।
अच्छा।
तो उसमें एक दिखाया, एक मिग विमान के अंदर हमारा एक पायलट बैठता है, कॉकपिट को बंद करता है, कहना विनीत इस पर कुछ लिखो।
हाँ हाँ। हाँ जी।
तो चार पंक्ति मैंने वो और सुन लीजिए, हमारे सैनिकों के लिए है। सैनिक क्या है? हम प्राण हथेली पर लेकर दिल में एहसास लिए बैठे, हम प्राण हथेली पर लेकर दिल में एहसास लिए बैठे, दुश्मन के स्वागत की खातिर कुछ तोहफे खास लिए बैठे, बढ़ चले मृत्यु के परवाने, अब विमान उड़ रहा है, बढ़ चले मृत्यु के परवाने, जीने की है परवाह किसे, जीवन जीने की खातिर हम मृत्यु की प्यास लिए बैठे, जीवन जीने की खातिर हम मृत्यु की प्यास लिए बैठे।
क्या बात है सर,
तो ये मैंने कुछ सैनिकों के लिए लिखा था।
बहुत खूब। नहीं नहीं सर, बहुत खूब। और दर्शकों मैं बता दूं कि मैं सर को सुन रहा हूं तो खुद मेरे रोंगटे खड़े हो रहे हैं सर। तो ये था हमारा दूसरा सेगमेंट, जनता जानना चाहती है। अब आइए आते हैं अपने तीसरे सेगमेंट पर, रैपिड फायर राउंड में। सर हमारा तीसरा सेगमेंट है रैपिड फायर राउंड। इसमें हम आपसे दस सवाल पूछेंगे सर। दस सवाल में से पांच में आपकी याददाश्त चेक करेंगे, आपसे संबंधित सवाल होंगे, और पांच में हम कोशिश करेंगे कि हम आपको असमंजस की स्थिति में डालें। आपको जल्दी से उनका जवाब देना है। अगर आप छह सवाल के जवाब देते हैं तो ये गिफ्ट आपका हमारी तरफ से रहेगा। तो सर इतने इनाम आपने जीते हैं आज, <laughs> देखते हैं सर।
मुझे गोल्ड जीतने की याद आ रही है, गोल्ड रैपर में है तो मुझे अपना गोल्ड याद आ रहा है, कोशिश करूंगा आप पूछना शुरू करें।
बिल्कुल सर। तो सर सबसे पहला सवाल, आपकी जीवन की सबसे पहली कविता जो आपने मंच पर प्रस्तुत की?
वो मैंने बताया जैसा आपको, मैंने इंदिरा गांधी जी की हत्या हुई थी उस समय मैंने पहला मुक्तक लिखा था, है धरा आज अंबर भी खामोश है, इस धरा का न जाने क्या हाल है, ऐसा करके मैंने उस पर लिखा था। वो मैंने सन चौरासी के बाद पिचासी में पहली कविता लिखी
चलो चलिए, बहुत बढ़िया। सर दूसरा सवाल, कवि के रूप में, क्योंकि वैसे तो आप टीचर रहे हैं, कवि के रूप में पहली कमाई क्या थी?
इक्यावन रुपए।
इक्यावन रुपए। सर कब, कहा?
<laughs> मैं तिजारा जैन मंदिर एक कवि सम्मेलन में गया था और वहां मैं सुनने गया था, मुझे शौक था सुनने का, तो तब तक मैं ये बस मैंने कहा एक आध दो ऐसे लिख लिया था, लेकिन मैं कभी नहीं बना था जब तक, मुश्किल से एक वो पढ़ा हुआ जो मैंने आपको बताया।
हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म, हम्म।
तो वहाँ पर नीरज जी वगैरह आए थे, निर्भय आत्रेय जी थे, पिताजी उन दिनों संयोजक हुआ कर संचालक थे।
हाँ जी।
तो मैं टेप रिकॉर्डर लेके सुनने के लिए गया था। तो वहाँ तिजारा जैन मंदिर में लोगों को पता लगा कि विनीत भी कुछ कुछ कविताएं लिखता है।
हाँ, हाँ।
तो किसी ने कहा अरे साहब आप इनसे भी खुरा, पिता कहने उसे कविता विता नहीं आती, अरे साहब इसे लिखवाओ।
हाँ, हाँ।
अब वहाँ मेरे को जो चार पांच मुक्तक थे मैंने वो पढ़ दिए।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
अब मैंने और सुना, और मेरे पास थे ही नहीं। <laughs> चार पांच मैं कहा जी खत्म हो गए मेरे पास तो।
<laughs>
तो कहने कोई बात नहीं, अच्छा लगा सब लोगों को सुन के।
हाँ, हाँ।
बाद में जब वो कहने साहब एक लिफाफा मेरे को भी लाए वो, तो उसमें कहने लगे पिताजी कहने अरे ये कोई कवि थोड़ी है।
अच्छा, अच्छा।
नहीं नहीं साहब तो प्रसाद है। तो, तो मैंने घर आके देखा उसके अंदर इक्यावन रुपए रखे हुए थे।
हाँ, हाँ, हाँ। कैसी अनुभूति हुई थी सर?
मतलब ये समझिएगा मैंने डेढ़ दो साल तक न वो लिफाफा खर्च किया न वो पैसे खर्च करे, और वो मैंने सुरक्षित रखे रखे।
अच्छा, अच्छा। अरे वाह! क्या बात है। सुरक्षित रखिए, बिल्कुल।
और आज भी चाहे मैं एक लाख ले लूं या डेढ़ लाख ले लूं, मुझे नहीं लगता वो इक्यावन रुपए से ज्यादा भारी लिफाफा कोई
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। सर आपको तीसरा सवाल है, आपको बहुत सारे कॉम्प्लीमेंट मिले होंगे, काफ़ी सारी प्रतिक्रियाएँ मिली होंगी। सबसे अच्छी प्रतिक्रिया क्या है अब तक? कोई याद है जिस मतलब
<laughs> आप प्रतिक्रिया सुनोगे तो फिर हंसोगे आप।
सर बिल्कुल।
मैं जब सैनिक की चिट्ठी लिखी, मेरी जो प्रसिद्ध कविता थी सैनिक की चिट्ठी, उसके बाद तो मैंने चूड़ावत शक्तावत लिखी, कर्ण पर लिखी, वीर सावरकर लिखी।
हाँ, हाँ। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
तो दो तीन मित्रों के जो प्रतिक्रिया आई वो ये आई कि विनीत अपनी कविता खुद नहीं लिखता, करुण जी से लिखवाता है, पिताजी से लिखवाता है।
हाँ। अच्छा।
<laughs> तो मैंने कहा कि इसका मतलब मुझे कवि मान लिया गया है, ये निंदा ही मेरी प्रशंसा थी।
मान लिया गया है, बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल सर, बहुत अच्छे।
<laughs>
सर चौथा सवाल आपसे, आपने इतने सारे कवि सम्मेलन किए हैं, सबसे बुरा अनुभव कहाँ पे रहा?
मैं उस जगह का नाम नहीं लेना चाहूंगा, लेकिन हाँ, लेकिन मैं जगह बता देता हूं आपको।
नहीं लेना चाहेंगे? हाँ, हाँ।
शामगढ़ और नीमच के बीच में एक जगह है, वो कस्बा है, वहां वहां का अनुभव मेरे लिए अच्छा नहीं रहा।
अच्छा, अच्छा। क्या हुआ था सर?
दरअसल और उसके बाद मैंने क्रॉस लगा दिया, मैं वहां नहीं जाता हूँ, आज पंद्रह वर्ष हो गए मैं नहीं जाता हूँ।
हाँ, हाँ।
वहाँ एक तो परंपरा बड़ी अजीब ये है कि वहाँ कवियों को पहले मंच पर ले जाकर बैठाते हैं, सामने एक भी दर्शक नहीं होता।
बैठा देते हैं।
कि आपको दिखा करके, जैसे है ना कि नेवला दिखा करके मंजन बेचा जाएगा, कहता पहले आप चलो।
हाँ, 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 हाँ।
मैं कहा जी अभी आठ बजे हैं।
अच्छा।
मैं कहा नहीं आप जाओगे तो आपको देख देख कर श्रोता आएंगे।
अच्छा, अच्छा।
तो हम वहां गए, हमें बैठा दिया उन्होंने। अब कह रहे हैं आइए कवि, यार वो लोगों को बीड़ी पी रहा है, कोई क्या, उनको बुला रहे हैं। मतलब अपमानजनक लगा।
मतलब एक सही कह रहे हैं आप। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
मैंने आकर के उनके अध्यक्ष को कहा भी, मैंने कहा ये अपमानजनक है और हमारा ये अंतिम है।
हाँ। सर पांचवा सवाल मेरा बड़ा पर्सनल फेवरेट रहता है, मैं हमेशा पूछता हूँ। सर पत्नी को दिया गया सबसे पहला तोहफा क्या था आपके द्वारा?
मंगलसूत्र।
मंगलसूत्र, क्या बात है, शादी के बाद सर।
<laughs> वो मैं जहाँ मैं जोधपुर था वहाँ का सोना बहुत अच्छा माना जाता है, तो मैंने वहीं से बनवाया था वो, वही उनको मैंने दिया था।
चलिए बहुत बढ़िया। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। अच्छा, अच्छा। चलिए सर 5 सवालों के आप बड़े अच्छी तरह से जवाब दिए। अब हम कोशिश करेंगे कि हम आपको थोड़ा उलझाएं सर।
जी।
सर आपने बहुत सारी कविताएं लिखी हैं, आप सर्वश्रेष्ठ किसे मानते हैं सर?
देखिएगा, किसी भी पिता से ये पूछो, माँ से पूछो तो सबसे अच्छी संतान कौन सी है, तो बहुत मुश्किल है।
हाँ। हाँ, हाँ। हाँ।
जो दर्शकों ने जिसे ज़्यादा मान्यताएं दी और मेरे भी दिल के करीब हैं, तो सैनिक की चिट्ठी मेरे बहुत निकट रही है।
बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ। सर मैं चाहूँगा कि बिल्कुल सर आप
आ, उसका एक अंश सुना देता हूं मैं। ये बड़ी भावुक कविता थी, मैं चार छः दिन तक तो मैं इसे खुद नहीं पढ़ पाया था, लेकिन मैं हाँ भी करगिल युद्ध के समय लिखी थी।
लिखने के बाद। हाँ।
वहाँ से खत लिखता है वो अपनी माँ के नाम। माँ तुम्हारा लाडला रण में अभी घायल हुआ है, पर देख उसकी वीरता खुद शत्रु भी कायल हुआ है। रक्त की होली रचाए मैं प्रलय कर दिख रहा हूं, मां उसी शोणित से तुमको पत्र अंतिम लिख रहा हूं। युद्ध था भीषण मगर न इंच भी पीछे हटा हूं, मां तुम्हारी थी शपथ मैं आज इंचों में कटा हूं। मां तुम्हारी थी शपथ मैं आज इंचों में कटा हूं। एक गोली वक्ष पर कुछ देर पहले ही लगी है, मां कसम दी थी जो तुमने आज मैंने पूर्ण की है। तो छा रहा है सामने लो आंख के आगे अंधेरा, पर उसी में दिख रहा है मां मुझे नूतन सवेरा। कह रहे हैं शत्रु भी मैं जिस तरह शैदा हुआ हूं, लग रहा है सिंघनी की कोख से पैदा हुआ हूं। तो ये न समझो मां, अंतिम लाइन कहता है, ये न समझो मां कि मैं चिर नींद लेने जा रहा हूं, मैं तुम्हारी कोख से फिर जन्म लेने आ रहा हूं, मैं तुम्हारी कोख से।
क्या बात सर, बहुत सर।
फिर लंबी कविता है, उसका एक अंश मैंने
बिल्कुल सर, बहुत खूबसूरत सर। गिफ्ट आपका हो चुका है सर, 6 सवाल आपने दे दिए।
हाँ, जैसे क्रिकेट के मैच में रबर मैं जीत चुका हूं।
<laughs> सर सातवां सवाल आपसे, आपने बहुत सारे कवियों के साथ काव्य पाठ किया है सर, कोई एक का नाम अगर लेना चाहें जो आपके सर्वश्रेष्ठ सहयोगी रहे हैं, क्या किनका नाम लेना चाहेंगे?
<laughs> जी। हम्म। देखिए, सहयोगी का जहां तक सवाल रहा है तो सहयोगी अब इसके अलग-अलग फलक हो गए।
हाँ, हाँ।
मुझे मंच पर सबसे पहले तो लेकर आए थे गोपीनाथ उपेक्षित जी, मुझे अखिल भारतीय बनाने में योगदान रहा रमेश गुप्ता चातक जी का।
अच्छा। हाँ जी।
लेकिन यदि सहयोगी शब्द आपने पूछ लिया है तो वो डॉक्टर प्रवीण शुक्ल दिल्ली के हास्य कवि हैं।
हाँ, हाँ। हाँ जी।
जब मैं छोटे शहर से गया, दिल्ली जैसे बड़े शहर में मैं गया, तो मैं बड़ा जैसे हिरण हिरणी आ जाती है एकदम शहर में, वो हालत मेरी दिल्ली की चकाचौंध देख कर थी।
हाँ, हाँ।
लेकिन प्रवीण जो है शाहदरा में रहते थे, पिलखुवा के रहने वाले थे वो, तो वो बड़े अरे भैया छोड़ो सब ठीक है, ये सब क्या है, तो ऐसे कहते हुए वो मेरे को ले जाते।
हाँ, हाँ।
तो मेरा साहस बढ़ा कि बड़े-बड़े इंडस्ट्री के लोग बैठे हैं, बड़े ऑफिसर्स बैठे हैं, उद्योगपति बैठे हैं, पैसे वाले बैठे हैं।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
तो वहाँ मुझे कॉन्फिडेंस क्रिएट जो मेरे को कराया उन लोगों में खड़ा होने का, तो 20-25 साल तक मंचों पर उन्होंने मुझे जो दिया, बाद में तो फिर हमारे खुद के पंख निकल आए, लेकिन आरंभिक दिनों मेरे सहयोगी डॉक्टर प्रवीण शुक्ल रहे।
हम्म। <laughs> चलिए बहुत अच्छे। सर आठवां सवाल है आपसे, आपके अंदर ना बहुत सारी आदतें होंगी, कुछ अच्छी होंगी, कुछ बुरी होंगी, कोई एक ऐसी आदत जो बदलना चाहोगे?
क्रोध,
क्रोध, गुस्सा जो जल्दी आता है।
ये मेरे जीवन की सारी अच्छाइयां, सारी अच्छाइयां एक मिनट में जमीन पर ला दी जाती हैं इस क्रोध के कारण से।
हाँ, हाँ, हाँ। इस भी इसकी वजह से सर, क्रोध की वजह से। हाँ।
तो मैं कोशिश भी खूब करता हूँ, लेकिन जैसे ही कुछ बात आती है, जैसे वो तीन गलतियां पूरी होती हैं, मैं सुदर्शन चक्र चला देता हूँ, चौहान हो जाता हूँ।
हाँ। <laughs> मतलब विनीत से चौहान बन जाते हैं।
तो ये आदत है कि ईश्वर मुझ में यदि ये ना होता तो मैं और अधिक जनप्रिय, लोकप्रिय, परिवार में, मित्रों में होता, यदि क्रोध मेरा कम होता तो।
<laughs> हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। क्या बात है। और सर जिस खूबसूरती के साथ आप ये बात कह रहे हैं, स्वीकार कर रहे हैं सर, अपने आप में सर अद्भुत है। सर नौवां सवाल आपसे सर, आप बहुत सारे लोगों से मिले होंगे, बहुत सारे सेलिब्रिटी से, मतलब जिनको आम, आम लोग बड़ा हमसे आप नजदीकी तौर पर मिले होंगे, अभी भी कोई है जिनसे मिलने की इच्छा बाकी है आपकी?
दो लोगों से मैं मिलना चाहता था जीवन में, एक इस दुनिया से चली गई,
हाँ, हाँ। कौन सा?
लता जी,
अच्छा, लता जी।
और दूसरा मैं अमिताभ जी से मिलना चाहता हूँ कि
से
श्रेष्ठ शिखर पर जाकर कोई व्यक्ति कितना सहज हो सकता है।
हम्म, हम्म।
ये वाक्य कह देना बड़ा आसान है कि आप बड़े इसलिए नहीं कि आप कितने बड़े आर्टिस्ट हो, आप उस दिन बहुत बड़े हो जाते हैं जब सामने वाला बैठने वाला अपने आप को छोटा ना समझे।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
ये चीज़ अमिताभ जी से सीखी जानी चाहिए।
बिल्कुल।
देखो कभी ऐसा कब होता है कि मैं उनसे मिलना।
बिल्कुल, बिल्कुल। नहीं सर, हम चाहेंगे बिल्कुल आपकी ये इच्छा जरूर पूरी हो। सर आखिरी सवाल, कवि ना होते, वैसे तो आपने टीचर बोल दिया, पर हम चाहेंगे आप टीचर ना बोले, लेकिन अगर कवि ना होते तो क्या होते?
हाँ। ये उत्तर मेरा नहीं है, ये उत्तर राज कपूर का है।
क्या?
राज कपूर से किसी ने पूछा था कि यदि तुम फिल्म इंडस्ट्री में ना होते तो तुम क्या होते?
हाँ, हाँ। हम्म, हम्म।
जो राज कपूर ने जवाब दिया वही मेरा जवाब है।
बिल्कुल सर, हम सुनना चाहेंगे।
उन्होंने कहा था कि यदि मैं जूते भी गांठ रहा होता तो गेटवे ऑफ इंडिया पर बैठकर ऐसे जूते गांठता कि पूरी बंबई मुझसे जूते गठाती।
हाँ, हाँ। क्या बात,
मैं क्या होता मुझे नहीं पता, लेकिन मैं जो होता वो लाजवाब होता।
क्या बात सर, बहुत खूबसूरत सर।
मैं कवि हूं, मैं टीचर हूं, मैं पिता हूं, मैं जो हूं, मैं सबसे भी ये कहता हूं, अपने स्टूडेंट से मैं ये कहता था कि जरूरी नहीं आप सब लोग डॉक्टर बने, आप जो बने, आप चाय बनाते तो आप जैसी चाय फिर पूरे अलवर में ना बनती हो, आप किसान हैं तो आप जैसा किसान कोई ना हो, आप डॉक्टर फिर अद्वितीय डॉक्टर हैं फिर आप।
हम्म, हम्म। हम्म, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो जीवन में आप जो करें वो सर्वश्रेष्ठ करें। तो मैं जो होता, यदि मैं टीचर होता तो शायद मैं बहुत बड़ा ट्यूशनिस्ट होता इस शहर का, कि सारी दुनिया केमिस्ट्री पढ़ने मुझसे आ रही होती।
<laughs> नहीं, नहीं, बिल्कुल, बिल्कुल। नहीं, नहीं सर, खूबसूरत। और सर बहुत बहुत बधाई हो सर आपको।
हाँ, धन्यवाद बहुत बहुत इस दूसरे गोल्ड मेडल जीतने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया किशोर भाई।
नहीं, नहीं सर, बिल्कुल। तो दर्शकों, ये था आज dilsewithkamal, जो हमने Kavi Vineet Chauhan जी के साथ उनसे रूबरू हुए, उनसे बात की। सर मैं चाहूंगा कि जाते-जाते हमारे दर्शकों को क्या कहना चाहेंगे सर आप?
हाँ, कह तो मैंने वही दिया है कि जो भी करें वो लाजवाब करें।
नहीं, नहीं।
नंबर एक बात, जीवन में आप जो भी बनना चाहते हैं, एक तो शॉर्टकट नहीं है जिंदगी में किसी भी चीज का। आप सोचें कि मैं तश्तरी में रखकर सफलता रखी होगी, नहीं।
हम्म, हम्म।
मेहनत चाहिए, जुनून चाहिए, पैशन चाहिए आपका।
और पुरानी पीढ़ी हमसे कहती थी कि हमें धैर्य नहीं है।
हाँ, हाँ।
मैं आज देखता हूं कि हमें तो फिर भी कुछ था, नई पीढ़ी में उससे भी कम है। सोम ठाकुर ने एक वाक्य कहा है, उसको कहकर मैं शायद समझ पाएंगे। छप्पन सत्तावन अट्ठावन वर्ष कविता लिखते हुए सोम जी को हो गए। आज उनकी उम्र लगभग पिचासी के आसपास ऊपर पहुंच गए वो। इतने साठ सत्तर साल उन्होंने कविताएं लिखी। उनसे कोई बात पूछो कि आपने कविता आ गई, तो क्या नहीं, कविता लिखना मुझे अभी नहीं आया। कविता का आंचल कभी छू छू के मुझे जाता है।
हाँ।
जिस दिन कविता मुझे लिखनी आ जाएगी उस दिन मैं मंचों पर नहीं आऊंगा, उस दिन केवल कविता आएगी। सोम ठाकुर जैसा बड़ा गीतकार ये कहता है कि मुझे कविता लिखनी नहीं आई, तो Vineet Chauhan कौन होता है कहने वाला कि मुझे कविता आ गई है।
बिल्कुल।
तो सतत प्रक्रिया है जीवन में, जीवन भर सीखते रहिएगा। आप एक अच्छे विद्यार्थी बनेंगे तो अच्छे शिक्षक बन सकते हैं, लगातार सीखिएगा।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने हमें अपना समय दिया। तो दर्शकों, ये था हमारा कार्यक्रम, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। अगले एपिसोड में फिर किसी हस्ती से मिलेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो Like कीजिए, Share कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार।